ओम नमो भगवते वासुदिवाई जय भुलिनात आप सभी को सावन पुर्णिमा की हार्दिक शुप काम नए आज सावन महिने की पुर्णिमा है आज के दिन भगवान शिफ और पुरे शिफ परिवार के साथ साथ भगवान श्री हरी और मालक्षमी जी की पूजा की जाती है साथ ही इस दिन उपवास भी रखा जाता है रात को चंदरोदे के समय चंददेता की पूजा करके ये उपवास संपन होता है पोनिमा के दिन शुरी सत्यनारान भगवान की कथा का पाठ जो भी भक्त करता है भगवान सत्यनारायन की करपा सदा उन पर और उनके परिवार जोनों पर बनी रहती है आज की इस वीडियो में आप सावन पुनिमा की कथा का रस्पान करेंगे उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि आप सब ने आज तक पूरे सावन महीने में हमारे चैनल पर शिव महापुरान की कथाओं का रस्पान किया जिसके लिए आप सभी का हार्दि का भार क्योंकि सावन का पूरा ही महीना भगवान शिव को समर्पित होता है ऐसे में भगवान शिव और श्रीहरी से जुड़ीवी कथाएं आज की दिन सुनी जाती है बहुत सारी पौरानी कथाएं ऐसी हैं जिन में बताया गया है कि भगवान शिव की करुणा अपनी भगवान शिव को भोले नाद भी कहा जाता है एक पौरानी कथा के नुसार एक बार गजेंद्र नामक एक असुर्था भगवान के लिए तो सारे भगत एक बराबर होते हैं कोई भी भगत उन्हें सचे मन से पुकारे तो वो उसकी पुकार पर तुरंत दोड़े चले आते हैं ऐसा शायद कोई ही भगत होगा जिसने भगवान को सचे मन से याद किया हो उनसे सच्चे मन से विंती की हो और उसे भोलेनाथ ने ना पूरा किया हो इसलिए भगवान भोलेनाथ कभी भी अपने भगतों की जोली खाली नहीं रखते तो जो गजेंदर नाम का असुर्थ था एक बार उसने बहुत कठिन तपस्या की और भगवान शिव से ये वर्दान पाया कि वो जब भी उन्हें पुकारेगा भगवान शिव को आना ही होगा तिरी लोकों में सदा विचरण करते रहने वाले देवर्शी नारद ने देखा कि गजेंद्र हर छोटी छोटी बात के लिए भगवा शिव को पुकार लेता था तो उन्होंने एक दिन गजेंद्र के साथ एक चाल चली एक दिन उन्होंने गजेंद्र के पास आकर कहा ना रायन ना रायन गजेंद्र तुम शिवजी को बार-बार क्यों पुकारते हो और वो तो तुमारी हर पुकार पर आ जाते हैं क्यों नहीं तुम उनसे ये कहते हैं कि वो तुमारे अंदर ही आ जाएं और वहीं रहें जिससे वो हमेशा तुम्हारे अंदर ही होंगे फिर तुम्हारी जब भी इच्छा हुआ करेगी तुम उन्हें पुकार कर अपने अंदर से उन्हें धून निकालोगे गजेंद्र को ये बात अच्छी लगी उसने फिर से भगवान शिफ की पूजा की जब भगवान शिफ उसके सामने प्रकटवे तो गजेंद्र बोला है महादेव अब आपको मेरे अंदर ही रहना होगा बस आप यही वर्दान मुझे दीजे आप मेरे अंदर बस जाईए और यहां से कहीं मत जाईए तब भगवान शिफ अपने भोले पन में एक लिंग के रूप में गजेंद्र में प्रवेश कर गए और वही रहने लगे फिर जैसे जैसे समय बीता पूरा ब्रहमांड भगवान शिफ की कमी महसूस करने लगा कोई नहीं जानता था कि वो आखिरकार कहां है सभी देव और गण शिफ जी को खोजने लगे काफी खोजने के बाद जब कोई ये पता नहीं लगा पाया कि आखिरकार महादेव कहां है तो वे इस समस्या का हल टूनने के लिए शिरी हरी के पास गए शिरी हरी ने इस्थिती देखी तो कहने लगे महादेव तो गजेंदर के अंदर है फिर देवों ने उनसे पुछा कि हे शिरी हरी वे भगवान शिफ को गजेंदर के अंदर से कैसे निकाल सकते हैं क्योंकि गजेंदर तो शिफ जी को अपने अंदर रखकर अमर हो गया था हमेशा की तरह शिरी हरी ने इस समस्या का भी सही समाधा निकाला देवगंड शिव भक्तों का रूप धर कर गजेंदर के राज में आए और बहुत ही भक्ती के साथ भगवान शिव का इस्तुतिगान करने लगे भगवान शिव का महान भक्त होने के कारण गजेंदर ने इन लोगों को अपनी दर्बार में आकर गाने और नाचने का निमंतरन दे दिया शिव भक्तों के वेश में देवों का यह दल आया और बहुत भावनाओं के साथ सची भक्ती के साथ वे भगवान शिव को प्रसन करने के लिए भक्ती गीत काने लगे और इस्तूती करती वे नाचने लगे भगवान शिव जो गजेंदर के अंदर बैठे वे थे अब खुद को रोग नहीं सकते थे उन्हें जवाब तो देना ही था उनके भक्त उन्हें पुकार रहे थे उन्हें सामने तो आना ही था तब वे गजेंद्र के टुकडे टुकडे करके उससे बाहर आ गए और बाहर आकर तब उन्होंने देवताओं को अपना वास्त्विक दर्शन दिया कहते हैं कि जब कोई भक्त एहंकार करने लगता है तो उसका घमन चूर करने के लिए भगवान फिर पीछे नहीं अटते यही कुछ हुआ था गजेंद्र के साथ एक और अन्य कथा के नुसार भगवान शिव की पूजा देवता और राक्षस देव और असुर श्रेष्ट और अधम सभी लोग करते हैं वो हर किसी के लिए महादेव हैं श्री हरी भी उनकी पूजा किया करते थे श्री हरी की भगवान शिव के भक्ती बताने के लिए जो ये आप कथा आप सुनेंगे बहुत ही सुन्दर और बहुत ही प्रचलित पुराणिक कथा है एक बार श्री हरी ने भगवान शिव से वचन दिया था कि वो उन्हें 108 कमल के पुष्प अरपित करेंगे पूरे संसार में खोजने के बाद जब उन्हें 108 कमल के फूल मिले तो उन्हें लाकर सारे फूल भगवान शिव के सामने अरपित कर दिये अरपित करने से पहले जब श्री हरी ने उन कमल के फूलों को गिना तो बार बार गिनने पर भी हर बार एक फूल कम ही मिलता उन्हें ने सोचा मैंने तो 108 कमल के फूल तोड़े थे एक फूल बार बार कम क्यों रह जाता है उधर भगवान शिव अपनी आखे बंद किये वे ये सारा विधान अपने मन की आखों से देख रहे थे वो जानते थे और ये सारी लीला भी उन्हें की रचाई भी थी वे देख रहे थे कि श्री हरी इस समय बड़ी परिशान मुद्रा में है तो उन्होंने अपनी आखे तो नहीं खोली बलकि सिर्फ मुस्कराने लगे क्योंकि उनको अरपित किये जाने वाले 108 कमल के फूलों में एक फूल कम जो था फिर श्री हरी ने भगवान शिव से कहा हे महादेव मुझे कमल नयन कहा जाता है जिसका अर्थ है कमल के फूलों की तरह आखो वाला हे भगवन मेरी आखे किसी कमल की तरह सुन्दर है तो आज मैंने आपको जो 108 कमल के फूल अरपित करने का वचन दिया था उसमें हर बार गिनने पर भी एक कमल का फूल कम रह जाता है इसलिए आज मैं अपनी एक आख आख आपको अरपित करने जा रहा हूँ ऐसा कहकर उन्हाने तुरंत अपनी दाहिनी आख निकाल कर भगवान शिव को अरपित कर दी सावन पूर्नीमा की एक और कता है जो की भगवान शिव और भूले नात को समरवित है आपने बदरीनाथ धाम के बारे में तो सुना ही होगा यह वो जग़ा है जहां कभी भगवान शिव और देवी पारवती रहते थे आप तो जानते हैं कि बद्रीनात दाम तो भगवान श्री हरी का निवास है लेकिन उनसे पहले यह भगवान शिव और देवी पारवती का ही घरवा करता था आखिरकार कैसे भगवान श्री हरी उनके निवास स्थान में आकर बसकए इसके पिछे पुराणों में एक कथा प्रचलित है दरसल एक बार भगवान श्री हरी के पास दिवर्शी नारत गए और कहने लगे हे प्रभू आप तो मानवता के लिए एक बड़ी खराब मिसाल बनते जा रहे हैं क्योंकि आप तो हर समय बस शेशना के उपर ही लेटे रहते हैं ना रायन ना रायन हे प्रभू और तो और आपकी पत्नी लक्ष्मी जी भी हमेशा आपकी सेवा में ही लगी रहती है और आपको हर समय लाड़ ही करती रहती है इस ग्रह के अन्य प्राणियों के लिए आप एक अच्छी मिसाल नहीं बन पा रहे हैं प्रभो आपको स्रस्टी के सभी जीवों के लिए कुछ अर्थपून कारे जरूर करने चाहिए इस प्रकार कहकर देवर्शी नारत तो वहां से चले गए इस आलोचना से बचने और साथ ही अपने उत्थान के लिए कई बार भगवान को भी ऐसा करना पड़ता है तो भगवान श्रीहरी तपस्या और साधना करने के लिए किसी सही इस्थान की खोज में नीचे हिमाले तकाए वहीं उन्हें मिला बद्रिनाथ एक अच्छा सा चोटा सा घर जहां सब कुछ वैसा ही था जैसा उन्होंने तपस्या करने के लिए सोचा हुआ था एकदम शांत जहां उनकी साधना में किसी भी तरह का कोई विख्र नहीं आ सकता था साधना करने के लिए सबसे आदर्श जगय लगी थी उन्हें बस वो उसी घर के अंदर चले गए क्योंकि उस समय वो घर बिल्कुल खाली था जैसे ही उन्होंने उस घर के अंदर प्रिवेश किया तो उस घर को देखते ही उन्हें पता चला कि ये तो भगवान शिफ का निवास है और भगवान शिफ के क्रोध के बारे में तो सब कोई जानते हैं अगर उन्हें पता चल गया कि मैं यहाँ पर आकर बस गया हूँ तो वो तो बहुत क्रोधित हो जाएंगे अपने भक्तों की गलती पर इतना क्रोध उन्हें आ जाता है कि कई बार वे अपने भक्तों का गला तो काट ही देते हैं क्रोध के मारे अपना गला तक काटने से नहीं चूकते भगवान शिरी हरी ने जब ऐसा सोचा तो चुपचाप उन्हाने खुद को एक छोटे से बच्चे के रूप में बदल लिया और घर के सामने ही बैठ गए उस वक्त भगवान शिवर देवी पार्वती बाहर भ्रह्मन करने के लिए गए हुए थे जब भ्रह्मन के बाद वे वापस अपने घर लोटे तो उन्हाने देखा कि उनके द्वार पर एक छोटा सा बच्चा बड़ी जोर जोर से रो रहा था उस नन्हे से बालक को देखते वे जो की रो रहा था देवी पार्वती को बड़ी दया गई उन्हाने तुरंत उस बच्चे को गोद में उठाने की कोशिश की इस पर भगवान शिव ने उन्हें रोकते वे कहा देवी इस बच्चे को मच्छूना रोती वे बच्चे को इस प्रकार जमीन पर बैठा हो देख देवी पार्वती भगवान शिव से कहने लगी महादेव कितने क्रूर हैं आप कैसी ना समझी की बात कर रहे है मैं तो इस बच्चे को उठाने जा रही हूँ देखे तो कैसे रो रहा है भगवान शिव बोले देवी जो तुम देख रही हो उस पर भरोसा मत करना मैं कह रहा हूँ ना इस बच्चे को मत उठाओ बच्चे के लिए देवी पार्वती के मन में ममता जाग उठी उन्होंने भगवान शिव की बातों को माना ही नहीं देवी कहने लगी महादेव आप चाहे कुछ भी कहिए मुझे आप कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे अंदर की मा इस बच्चे को इस तरह रोता हुआ नहीं देख सकती मैं तो इस बच्चे को जरूर उठाओंगी ऐसा कहकर उन्होंने उस बच्चे को उठा कर अपनी गोद में ले लिया रोता हुआ बच्चा देवी की गोद में आते ही शान्त हो गया जो बच्चा कुछी देर पहले जोर जोर से रो रहा था देवी पारवती की गोद में आने के बाद एकदम शान्त हो गया और बड़ी जोर जोसे हसने लगा और भगवान शिफ की तरफ देखने लगा भगवान शिफ तो जानते ही थे कि आखिरकार ये सारी लिला रचाही किसने है जब बच्चा खुश होकर भगवान शिफ की तरफ देख रहा था तो भगवान शिव समझ गए कि इसका नतीजा क्या होने वाला है लेकिन करें तो क्या करें? उन्हाने देवी से कहा ठीक है अब जब तुमने इस बच्चे को गोद में उठा ही लिया है तो चलिए देखते हैं कि क्या होता है उधर देवी ने उस बच्चे को घर के अंदर ले जाकर खिला पिला कर चुप किया और वहीं घर पर छोड़ कर खुद भगवान शिव के साथ कर्म पानी से स्नान करने के लिए बाहर चले गई बतिरनाथ धाम के पास ही कर्म पानी के कुंड है उसी कुंड में इसनान करने के लिए भगवान शिव देवी पार्वती चले गए इसनान करके जब वापस लोटकर आये तो देखा कि उनका घर तो अंदर से बंद था भगवान शिव तो जानते ही थे कि अब खेल शुरू हो गया है देवी पार्वती भी हरान थी कि आखिरकार दर्वाजा अंदर से किसने बंद किया होगा तो भगवान शिव कहने लगे देवी मैंने कहा थाना इस बच्चे को मत उठाना लेकिन तुम तो नहीं मानी इस बच्चे को उठा कर तुम घर के अंदर लाई और अब उसी ने अंदर से दर्वाजा बंद कर लिया है अपना ही घर होते वे हम द्वार के बाहर खड़े हैं देवी पार्वती कहने लगी हे प्रभू अब आप ही बताईए हम क्या करे अब महादेव के पास किवल दो विकल्प थे एक जो भी उनके सामने है उसे जला कर भस्म करते और दूसरा की वे खुद उस जगह को छोड़कर वहाँ से चले जाएं और कोई और घर अपने ले ढोड़े तो उन्हाने देवी से कहा देवी वैसे भी वो तो तुम्हारा प्यारा बच्चा है और मैं तो उसे चूब भी नहीं सकता इसलिए चलो अब हम ही कहीं और चलते हैं मैं आप कुछ नहीं कर सकता इस तरह भगवान शिव और देवी पार्वती को अपना ही घर चोड़कर वहाँ से जाना पड़ा अब वे दूसरी जगह तलाश करने के लिए पैदल ही निकल पड़े दरसल बद्रिनाथ और केदारनाथ की बीच में एक चोटी से दूसरी चोटी के बीच कहते हैं कि सर्फ 10 किलोमीटर की दूरी है और आखिरकार में अपने ही घर से निकाले गई भगवान शिव और देवी पारवती केदारनाथ धाम में जाकर बस गए और इस तरह भगवान शिव ने अपना खुद का ही घर खो दिया बद्रिनाथ और केदारनाथ धाम चार धामों में से एक हैं कहा जाता है कि जब भी भग्त खाली जोली लेकर भगवान के दर पर जाते हैं तो वापस लोटते समय उनकी जोली खाली नहीं रहती भगवान उनकी हर मुराद पूरी करते हैं इसलिए जीवन में जब भी संभव हो एक बार इन चारो धामों के साथ ही बद्रिनात धाम और जार नात धाम के दर्शन जरूर करने चाहिए सावन पूनिमा के दिन सच्चेमंसे जो भी भग्त भगवान शिफ और श्री हरी की करपा सदा उन पर और उनके परिवार जनों पर पनी रहती हैं यह不好意思想न पूनिमा की कथा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो